राश्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूनी दिरली में 2047 में एरो स्पेस और विमानिन पर आधारित दो दिवसिय अंतराश्ट्रीय सम्मेलन सह प्रदर्शनी का उद्खाटिन किया इस प्रदर्शनी का आयोजन एरोनौटिकल सुसाइटी ओफ इंडिया द्वारा अपनी उत्कृष्टता के 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष में किया गया है ये प्रदर्शनी इसलिए बेहत खास है क्योंकि यहाँ भारत में एरोस्पेस और विमानन यात्रा के 75 सालों के बारे में ही नहीं दर्शाय गया है बलकि इसके साथ साथ विजन दस्तावेस 2047 का विमोचन भी शामिल है वीडियो में द्रौपदी मुर्मू एक एक कर प्रदर्शनी में लगे अलग-अलग विमानों का जायजा ले रही है वही अधिकारी उन्हें विमान के संबन्ध में जानकारी देते दिख रहे हैं आपको बता दी कि अदो दिवसी अंतराश्विय सम्मेलन सह प्रदर्शनी पिछले 75 वर्षों में इस शेत्र में भारत की यात्रा पर केंद्रत है जिसमें उपलब्धियों, तक्निकी प्रगती और महान दूरदर्शी लोगों की भूमिका का प्रदर्शन किया गया है इसमें अंतराश्विय विशेशग्यों, वैज्यानिकों, उद्योगपतियों, सिक्षाविदों, स्टाट अप्स और शात्रों सहित 1500 प्रतिनिध्यों ने हिस्सा लिया है